हेलो फ्रेंड्स, मैं गौरव आपका Exam तक यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि मैंने सुबह बोला था कि मैं शाम तक अपना सर्वे कंप्लीट करके जो आपकी फाइनल कट ऑफ क्या रहने वाली है वो मैं आपको बताऊंगा। इसलिए दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। इसमें मैंने पूरा एनालिसिस किया है और एक एक चीज़ आपके माइंड में सेट हो जाएगी, इसलिए समय निकाल कर आप पूरा वीडियो अवश्य देखें दोस्तों, आपकी जो भी कन्फ्यूजन होगी वो दूर हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, और फ्रेंड्स यदि वास्तव में वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। जो भी आपका टेलीग्राम, व्हाट्सएप जो भी ग्रुप हो उसमें इसे अवश्य शेयर करें। और दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट रहती है कि भाई चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दिया करो। आप लोग शेयर तो खूब कर रहे हो लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों वीडियो को करते हैं शुरू। आज आपका यूपीएसआई की फाइनल कट ऑफ। ठीक है, चलिए दोस्तों, पहले दोस्तों हम आपको बता तो दें कि आप यूं ही समझ रहे हो कि भाई ऐसे डायरेक्ट वीडियो बना दी, हमारा रिकॉर्ड क्या रहा है वो भी आप देख लो फ्रेंड्स। हमने जेल वार्डर के रिसेंटली लास्ट में इसी की सबसे लास्ट में कट ऑफ बनाई थी, तो वो हम आपको बता देते हैं जिससे आपको थोड़ा धैर्य हो सके और थोड़ा हम पे एक परसेंट आप विश्वास कर सको। ठीक है फ्रेंड्स, फर्जी चैनल है, एक परसेंट भी है नहीं, जो भी बात होती है यहाँ पे सत्यता के साथ बताई जाती है। ठीक है दोस्तों, फ्रेंड्स आप देखिए जेल वार्डर की अंतिम फाइनल कट ऑफ ये नौ महीने पहले हमने बनाई थी, अपना चैनल है, इस पर जनरल की हमने कट ऑफ बताई थी एक सौ नवासी पॉइंट पचहत्तर। ठीक है दोस्तों, और यह फाइनल कट ऑफ है, ये जनरल की गई थी एक सौ इक्यानवे, मतलब कि डेढ़ नंबर मात्र ज़्यादा हमारी बताई गई कट ऑफ से मात्र डेढ़ नंबर ज़्यादा गई थी। ठीक है दोस्तों, और हमने दोस्तों ओबीसी की बताई थी एक सौ तिरासी पॉइंट पच्चीस और दोस्तों फाइनल गई थी एक चौरासी, पूरी फाइनल मतलब एक सौ चौरासी गई थी, मात्र जीरो पॉइंट पचहत्तर नंबर ज़्यादा गई थी। ठीक है दोस्तों, एससी की हमने बताई थी एक सौ अट्ठावन पॉइंट पचहत्तर और दोस्तों एससी की गई थी एक सौ उनसठ। दोस्तों एससी की तो बिल्कुल जीरो पॉइंट पच्चीस ही ज़्यादा गई है, बिल्कुल सेम टू सेम। और एसटी की एक सौ बत्तीस हमने बताई थी और एसटी की एक सौ तीस गई है, हमारी कट ऑफ से दो नंबर कम। तो दोस्तों अगर कोई वास्तव में जेन्युइन तरीके से सर्वे करे तो कट ऑफ का अंदाज़ा फिक्स भी लगाया जा सकता है, ये चीज़ हम प्रूफ कई बार कर चुके हैं। ठीक है दोस्तों, आपके सामने सब कुछ है, एकदम ऐसा नहीं है यार हम बात करते हैं, मेहनत करते हैं। जिस दिन से रिजल्ट आया है उसी दिन से फाइनल कट ऑफ पर काम चल रहा था, लास्ट में आके ये आपका काम पूरा हुआ। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए दोस्तों अब आपको हम पर थोड़ा बहुत विश्वास तो हो गया होगा। चलिए दोस्तों अब करते हैं वीडियो को शुरू।
देखो फ्रेंड्स, आप जैसे कुल डीवी के लिए कितने लड़के या लड़कियाँ दोनों मिलाए बुलाए थे, छत्तीस हज़ार एक सौ सत्तर, जिनमें से गर्ल्स सिविल की सिविल में होती है गर्ल्स प्लाटून कमांडर और एफ एस एस तो बनती नहीं है, तो इसलिए बीस परसेंट नौ हज़ार सत्ताईस का अठारह सौ पाँच वैकेंसी लड़कियों के लिए रिजर्व है, जिनमें से गर्ल्स को डीवी के लिए बुलाया गया था, चार गुना बुलाया गया था तो बहत्तर सौ बीस। तो बॉयज़ कितने बचे डीवी के लिए, अट्ठाईस हज़ार नौ सौ पचास लड़के हैं जो डीवी के लिए बुलाए गए हैं, अट्ठाईस हज़ार नौ सौ पचास और ये बहत्तर सौ बीस लड़कियां हैं। ठीक है दोस्तों, अब पहले हम लड़कों की बात करते हैं। अब लड़कों की वैकेंसी सतहत्तर उनतीस, सतहत्तर सौ उनतीस, सात हज़ार सात सौ उनतीस। तो जब हमने इसमें डिवाइड किया तो लड़के दोस्तों, जैसा कि ऑफिशियल नोटिस है उसमें बताया है कि साढ़े तीन गुना लड़कों को बुलाया है, जबकि रियलिटी ये है कि लड़कों को पौने चार गुना बुलाया गया है। ये भर्ती बोर्ड का पहला झूठ तो यहाँ पर है, जिससे कि लोग ज़्यादा पैनिक ना हों। आप समझ रहे हो बात को, आप चीज़ सब चीज़ समझ रहे हो। तो पौने चार गुना लड़कों को यहाँ पर बुलाया गया है। तो कुल लड़के डीवी के लिए कितने बुलाए गए हैं, तो अट्ठाईस हज़ार नौ सौ पचास लड़के हैं जो डीवी के लिए बुलाए गए हैं, ओनली बॉयज़। अब डीवी में बाहर पाँच परसेंट, दोस्तों किसी भी एग्ज़ाम का डीवी हो, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पुलिस में, उसमें पाँच परसेंट बाहर होते ही हैं। ये निश्चित फैक्ट है, मेरा बहुत बड़ा अनुभव है, मैं खुद उत्तर प्रदेश पुलिस में कार्यरत हूँ, बहुत काफ़ी डीवी मैंने दिए हैं। तो पाँच परसेंट किस किस में निकलते हैं, सबसे ज़्यादा निकलते हैं हाइट में, हाइट के बाद फिर डॉक्यूमेंट में, डॉक्यूमेंट के बाद इनवैलिड। आप ये समझ रहे हो कि डॉक्यूमेंट में बाहर कर देते हैं क्या? बाहर नहीं करते मेरे दोस्त। जैसे मैं ओबीसी से हूँ तो मेरा जो कास्ट सर्टिफिकेट है जो तय उन, उन लोगों ने कट ऑफ बना रखी थी कि इसके बीच का होना चाहिए, यदि वह मेरे कास्ट सर्टिफिकेट उस बीच का नहीं है तो मेरे को जनरल में डाल दिया जाएगा, और जनरल की कट ऑफ के बराबर यदि मेरे मार्क्स नहीं है तो मेरे को इनवैलिड कैंडिडेट्स करार दे दिया जाएगा, फिर उसे इनवैलिड कैंडिडेट्स कहा जाता है। दोस्तों जब फाइनल लिस्ट आती है उसमें आपको हज़ार से बारह सौ कैंडिडेट्स अवश्य मिलेंगे जो कि इनवैलिड होंगे। इसी प्रकार से याद रखना आप मेरी बात, पर्सनल अनुभव बता रहा हूँ। पाँच परसेंट तो डीवी में निश्चिंत बाहर हैं ही, हालांकि लड़ियाँ लड़कियाँ बहुत कम नहीं निकलती हैं, लड़कियों का जो डीवी में बाहर निकलने का एक परसेंट से दो परसेंट ही लड़की निकल पाती हैं। तो लड़के तो पाँच परसेंट निकलने हैं ही निश्चित, क्योंकि इसमें हाइट होता है, चेस्ट होता है और डॉक्यूमेंट्स होते हैं, ये सब कुछ होता है। ठीक है दोस्तों, और शेष कितने बचे, अगर हम अट्ठाईस हज़ार नौ सौ पचास में से पाँच परसेंट निकाल दें तो अब हमारे पास लड़के बचे सत्ताईस हज़ार पाँच सौ दो। ठीक है फ्रेंड्स, अब क्या है, रनिंग में फेल बीस परसेंट। दोस्तों मैं आपको ये बात बता देता हूँ आज कि रनिंग अगर पाँच किलोमीटर की रनिंग है, यदि आप पाँच किलोमीटर की रनिंग के लिए एक घंटा दोगे तो उसमें भी दस बारह परसेंट कैंडिडेट्स अवश्य ही निकल जाएंगे, ये नियम ही होता है। और लेकिन दोस्तों ये हमने माना है, ऐसा नहीं है कि बीस परसेंट ही निकलेंगे, है हमने एज्यूम करके माना है कि यदि हम बीस परसेंट रनिंग में निकलते हैं तो ये कट ऑफ रहने वाली है। यदि 20 परसेंट कम निकलने वाले हैं तो थोड़ी बहुत कट ऑफ बढ़ जाएगी, लेकिन हमने 20 परसेंट माना है। और दोस्तों जिस दिन आपकी रनिंग हो जाएगी कंप्लीट, उसके बाद तीन दिन एनालिसिस करने के बाद मैं आपको एक्यूरेट एकदम फिक्स कट ऑफ बता दूँगा कि आपकी इतनी कट ऑफ जाने वाली है। इस कट ऑफ में ज़्यादा अंतर नहीं रहेगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब ये है कि भाई 20 परसेंट नहीं निकले तो उसमें एक दो नंबर ऊपर नीचे हो सकता है, वो चीज़ है। इसलिए मैंने जो बेंच मार्क है वो 20 परसेंट लिया है, क्योंकि दोस्तों कितने बजे दौड़ाते हैं ये इस पर सबसे ज़्यादा निर्भर करता है। ये जैसे पहला कि ग्यारह, साढ़े ग्यारह, दस, साढ़े दस, ग्यारह बजे अगर उन, उन लोगों ने दौड़ाए तो बहुत धूप होती है, मैं आपको बता रहा हूँ। ये तो दौड़ाने की बात करते हैं, चलना मुश्किल हो जाता है, लड़के बेहोश हो जाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ इस पर डिपेंड करती है। और आपसे भी रिक्वेस्ट है, आप धूप की जो तैयारी है अवश्य कर लें। धूप में दौड़ने की सुबह कम से कम नौ, साढ़े नौ बजे, दस बजे जब भी धूप निकले तो आपको दौड़ की तैयारी अवश्य करनी चाहिए, क्योंकि अभी गर्मी में दौड़ कराएंगे, ठीक है भैया। अब शेष बचे कितने, बीस हज़ार इसमें निकाल दिए, तो अब बचे बाईस हज़ार दो कैंडिडेट्स जो कि फाइनल मेरिट और सिलेक्शन इन्हीं में से होना है। तो फाइनल में एक्स्ट्रा कैंडिडेट कितने हो गए, बाईस हज़ार में से सतहत्तर उनतीस वैकेंसी है, तो चौदह हज़ार दो सौ जो कैंडिडेट्स हैं ये अतिरिक्त कैंडिडेट्स हैं जिनको फाइनल मेरिट में निकाला जाएगा। बस ठीक है, आप इस चीज़ पर वो मत करना कि ये बीस परसेंट ही क्यों निकलेंगे, दस परसेंट निकलेंगे, पंद्रह, ये हमने बेंच मार्क माना है, ठीक है। ज़्यादा भी निकल सकते हैं, ऐसा नहीं कह रहे कि बीस परसेंट ही निकलेंगे, लेकिन ये हमने एज्यूम करके उसी के आधार पर ये कट ऑफ बनाई है, ठीक है दोस्तों। चौदह हज़ार दो सौ तिहत्तर आपके जो मेल कैंडिडेट्स हैं वो अतिरिक्त हैं, और इनके लिए क्या कट ऑफ रहने वाली है, तो दोस्तों UPSI final cut off 2022, तो फ्रेंड्स जनरल की जो कट ऑफ है 309, जो मार्क्स जिनके 309 मार्क्स बन रहे हैं प्लस में, या 124 क्वेश्चन हैं आफ्टर normalization उनका सिलेक्शन हो जाएगा। अब कोई कहे भाई मेरे तो 124 हैं, और उसके भाई जो मैंने आपको लिस्ट बनाई है shift wise normalization, normalization आपको मैंने बता दिया है कि किस शिफ्ट में कितने क्वेश्चन कम हुए हैं, कितने क्वेश्चन ज़्यादा हुए हैं, उसी के आधार पर यदि आपके जनरल में 124 क्वेश्चन बन रहे हैं तो आपको सिविल पीएससी या एफएसएसओ फायर की कोई ना कोई आपको अवश्य मिल जाएगी। दोस्तों मैं आपको रियलिटी बता रहा हूँ, आपको सौ परसेंट मिल जाएगी, क्योंकि दोस्तों सिविल पीएससी और फायर की इनमें तीन कट ऑफ लगेंगे, इनमें तीनों में डिफरेंस रहेगा। लेकिन मैंने आपको मिनिमम नंबर इतने बता दिए हैं कि इतने क्वेश्चन करने पर, इतने नंबर होने पर आपको तीनों में से एक ना एक ज़रूर मिल जाएगी, ठीक है फ्रेंड्स। दूसरी आती है ओबीसी की। ओबीसी की बात दो सौ अट्ठानवे हमने इसकी कट ऑफ लगाई है, बड़े सोच समझ के चौदह हज़ार कैंडिडेट्स को ध्यान में रखते हुए। तो 120 क्वेश्चन जिसके भी ओबीसी में बन रहे हैं आफ्टर normalization उसका सिलेक्शन एक सौ एक परसेंट हो जाएगा। और ई डब्ल्यू एस में दो सौ चौरानवे जिसके बनने हैं या एक सौ अठारह क्वेश्चन बन रहे हैं, उसका सिलेक्शन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, एस सी का दो सौ चौंसठ पे हमने लगाया है, जिसमें एक सौ छः क्वेश्चन उसके बन रहे हैं। एस टी में दो सौ छब्बीस, जिनमें से इक्यानवे क्वेश्चन जिसके यदि बन रहे हैं आफ्टर normalization, तो उसका सिलेक्शन हो जाएगा। दोस्तों जो ये कट ऑफ है, बहुत ही अथक प्रयासों के द्वारा हमने ये कट ऑफ बनाई है। कई हमारे जो लड़के हैं उन्होंने ये मिलकर कट ऑफ बनाई है, इसलिए देख लेना आप जब फाइनल कट ऑफ आएगी इसी के इर्द गिर्द रहने वाली है, जैसा कि हमने आपको पहले बताया है। ठीक है फ्रेंड्स, और फ्रेंड्स यदि आ, यदि आपने हमारी जो एक वीडियो बनाई है shift वाइज normalization, उसमें मैंने प्रत्येक शिफ्ट में ये बताया है कि इस शिफ्ट में कितने क्वेश्चन बढ़े हैं, इस शिफ्ट में कितने क्वेश्चन घटे हैं, तो पूरा का पूरा एक वीडियो बनाया है जिसकी लिंक मैं कमेंट में पिन कर दूंगा, वहां से क्लिक करके आप अपने नॉर्मलाइज्ड मार्क्स जान सकते हो कि कितने नंबर हमारे शिफ्ट में घटे हैं, कितने बढ़े हैं। उसके बावजूद आप हमारी फाइनल जो कट ऑफ है इससे मिला लेना, आपका सिलेक्शन एकदम हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसलिए दोस्तों रनिंग करते रहो, अपना सुबह शाम रनिंग करो, रनिंग आपकी जल्दी होने वाली है। और इस वीडियो में इतना ही। और दोस्तों रही बात गर्ल्स की, तो गर्ल्स की कट ऑफ हमने इसलिए नहीं बनाई अभी इसमें क्योंकि फिर ज़्यादा बड़ी वीडियो हो जाती, फिर उसको समझा भी नहीं पाती। अगर गर्ल्स की ज़्यादा डिमांड आती है तो वही उनकी वीडियोस बना देंगे, वरना दस बीस पचास गर्ल्स के लिए तो यार वीडियो नहीं बना सकते ना। अभी कमेंट के ऊपर डिपेंड करता है कि कितनी कमेंट्स आती हैं गर्ल्स की कट ऑफ के लिए। ठीक है दोस्तों, अब इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। और फ्रेंड्स shift वाइज normalization की जो वीडियो की लिंक है मैं कमेंट में पिन कर दूंगा। ठीक है दोस्तों, और यही कट ऑफ आपकी रहने वाली है, निश्चिंत रहो, आपको ज़्यादा घबराने की ज़्यादा बिल्कुल भी ज़रूरत है नहीं। ठीक है फ्रेंड्स, और दोस्तों यदि वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। और फ्रेंड्स यदि आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे अवश्य कर लें। ठीक है दोस्तों, उत्तर प्रदेश पुलिस आपकी सेवा में सदैव तत्पर। जय हिंद।